लोकसबद चुनाव की तारीकों के एलान के साथी भारते जुनतापाटी के तमाम नेताओं की तरफ से जोरो शोरों से प्रचार किया जा रहा है लेकिन अब हर किसी के मन में ये सवाल है कि आखिर इंडिया गटबंदन का क्या होगा क्योंकि पश्चिम बंगाल की बात करें ममताब एनरजी पहले से ही विड्रॉल कर चुकी है उन्होंने अपनी तमाम सीटों पर टीमसी की वदाय को कोतार दिया है और साफ तोर पर ये कहा गया कि देखिए हमारे ही प्रत्याशी जो है वो चुनावी मैदान में उत्रेंगे लेकिन इन सब के बीच में अब इंडिया गटबंदन पूरी तरीके से तूटता हुआ नजर आ रहा है बिहार की खास तौर पर बात करें तो बिहार में कॉंग्रेश और आरजडी में टूट होती हुई दिखाई दे रहे और वो दो सीटों को लेकर है कॉंग्रेस बेगु सराय से कनहिया को प्रत्याश्य बनाना चाहती है और कटिहार सीट से तारिक अनवर को फिलाल चुनाव लडाना चाहती है जब तक बाते निकल कर सामने आईए जबकि दूसरी तरफ अगर हम आरज़ेडी की बात करें तो देखे बेगु सराय से लेफ्ट और कटिहार से आरज़ेडी जो है अपना लगातार दावा ठोक रखी है अश्वाक करीम को कटिहार से आरज़ेडी प्रत्याश्य बनाना चाहते है तो यह दो सीटे हैं जिनको लेकर अभी फिलाल तनाव बरकरार है दोनों पार्टियों के बीच में लगातार बैठकों का द सामने आई थी कि सीट शेरिंग का फॉर्मिला जो है वो फिलाल तैह होता को नजर नहीं आ रहा है और ठीक यही चीज़े बिहार में भी हो रही है अब आप यह समझे कि बिहार के सिती जो है वो किस तरीके की बनी हुए कि दो सीटों को लेकर कॉंग्रेस और आरज़ेडी मे क्या बेगु सराय और कटेहार सीट को लेकर जो विवाद चल रहा है यह सौल्व हो पाएगा या नहीं हो पाएगा क्योंकि लोकसभा चुनाव की तारीकों का एलान हो चुका है तेजस्वी आदव खुचुनावी मैदान में है राखुल गांदी लगतार भारत जोड़ों जन्या ग्यात्रा कर रहे हैं लेकिन इन सब के बीच में ये दो सीटे ऐसी हैं जिनको लेकर बिहार में जो गटबंदन होने वाला है उस वो तूटकी कगार पर पहुच चुका है